Sura mere majjapamma daṭṭhāna veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Buddhaṃ.
जो लोग यहाँ किताबें लिखते हैं या किताबें छापते हैं, उनकी सबसे बड़ी समस्या हमारे लिए हो रही है। शांति स्वरूप बौद्ध को सब जानते हैं। शांति स्वरूप बौद्ध किताबें छापने का काम नहीं करते थे। वो किसी मिनिस्ट्री में कहीं डेली वेजेस पे कोई आर्टिस्ट थे और वहाँ उनका कुछ झगड़ा वगड़ा हुआ, वो नौकरी उन्होंने छोड़ दी। तो जब बाबा साहब यहाँ रहते थे, मूवमेंट चलती थी, तो एक भारतीय बौद्ध महासभा में एक किताब छपने वाली बात आई। उसमें एक बुद्ध का चित्र बनाने की बात आई, एक डॉक्टर Ambedkar का चित्र बनाने की बात आई। तो उन्होंने, वो थोड़े बहुत जानते थे हाथ की कलाकारी, एक रेखा चित्र उन्होंने बनाया। रेखा चित्र ही बहुत था, चित्र कोई था नहीं उस समय। फिर वो किताब छपी तो उन्हीं को कह दिया कि आप किताब छाप लो। किताब में कुछ पैसे बचे, उनको अच्छा लगा, वो रास्ता मिल गया उनको, किताब से पैसे मिलते हैं। किताब में बहुत आमदनी है। मैं किताब की आमदनी आपको ऐसे बता सकता हूँ कि जो समन ग्रंथ छपा हुआ है वो चौबीस रुपये पचास पैसे का पड़ा हुआ है। वो समन ग्रंथ आपको उस तरह के उतने वेट में, उतने अच्छे पेपर में छपा हुआ इतनी मोटी किताब किसी भी हालत में बाजार में आपको अस्सी रुपये से कम कोई नहीं देगा। तो चार गुने का तो कम से कम मार्जिन है, चार गुने का। और अगर उसको दो सौ ढाई सौ की भी किताब छापे तो लोग खरीद लेते हैं। ये नहीं पूछते कि इसका कागज़, इसकी प्रिंटिंग तो केवल पच्चीस रुपये की है, वो खरीद लेते हैं क्योंकि मटेरियल चाहिए उनको। तो किताबों में दस दस गुना, बीस बीस गुना भी मार्जिन होता है और पचास पैसा और सौ सौ गुना भी मार्जिन होता है। जो किताबें दस हज़ार की, बीस हज़ार की बिकती हैं उनका तो कहना ही क्या, पर कागज़ तो उसी रेट का आता है, छपाई तो उसी रेट की होती है, सिर्फ किताब की कीमत बदलनी होती है। इसलिए यहाँ लोगों ने दस दस घर बना लिए। तो उन्होंने किताब लिखी सुनीत भंगी के ऊपर। सुनीत भंगी की छोटी सी किताब, उनको टाइटल निकालने होते थे, किताब बेचनी होती थी, किताब चलती थी। मेरा ऐतराज़ ये था कि जी सुनीत भंगी नाम का कोई भंगी है नहीं, आप भंगी भंगी करके इसको प्रमोट कर रहे हो। ये भंगी नहीं है, ये उस समय का नाम हो सकता है, पर ये भंगी नहीं है जिसको आप यहाँ सफाई कर्मी या जात वाला या कुछ ऐसा बोलते हो। लोगों में मुगालता होगा या नहीं होगा, उन्हें माने किताब छाप दी। अब जिसने किताब छापी है वो अपनी किताब वापस थोड़ी लेगा, वो थोड़ी कहेगा जी ऐसा नहीं है वैसा नहीं है। उन्होंने सुनीत भंगी के करेक्टर को बढ़ा चढ़ा कर, क्योंकि किताब बनाने वाले बेचने वाले करेक्टर को बढ़ा चढ़ा के बोलते हैं ताकि किताब बिके। वो ऐसा था, वो गली में छुपा, वो भगवान को देख कर डर गया, भगवान ने उसको बुलाया, फिर भगवान ने ऐसा किया। मतलब जितनी दुर्दशा वो कर सकते थे सुनीत नाम की भंगी की या सुनीत भंगी नाम का जो भी बंदा था, उतनी उन्होंने उसमें की, ताकि करुणा दया पात्रा आए और लोग समझें कि भगवान कितने दयालु हैं। तो मैंने पूरा साहित्य छाना, सब छाना, मुझे तो कहीं सफाई का काम भी नहीं मिला और सफाई के लोग भी नहीं मिले और सफाई की चीज़ भी नहीं मिली। पर सुनीत भंगी किताब चलती है। अब उसको बदलने में, उसको हटाने में वीडियो बनानी पड़ी, उसका प्रचार प्रसार करना पड़ता है और एनर्जी अलग। ऐसे ही वो जो उसमें जो नाई उपाली नाई है उसको उन्होंने कहा गया कि ये उपाली नाई है। भाई उपाली नाई को जो नाय था, जो नाई था, नाई शब्द ही नहीं है वहाँ पर, वो सिर्फ उसका नाम था। हमारे यहाँ बाल काटने वाले को केस कप्पक बोलते हैं और जो हजामत बनाता है उसको भंडू बोलते हैं। भंडू, भंडू कम का मतलब है हजामत बनाने वाला पाली के अंदर। तो इन चीज़ों को जो किताब के लोग छाप देते हैं सिर्फ इसलिए बेचने के लिए, वहाँ से हमें बहुत दिक्कत आती है। फिर यहाँ सवाल जवाब होते हैं, फिर सवाल जवाब में वहाँ एनर्जी जाती है, ऊर्जा जाती है। हम परेशान अपनों से हैं, बाहर वालों से परेशान नहीं है। बाहर वालों को तो हमें पता है कि इनकी तो नीयत ही ख़राब है, पर अपनों का क्या करें, जो अपने नाम से काम करते हैं उनका क्या करें। ये समस्या आती रहती हैं, जाती रहती हैं। अभी वहाँ गुजरात की संगति में एक और तरीके की समस्या आ रही है। वहाँ पे एक bamcef के बहुत पुराने कार्यकर्ता, बहुत पुराने साहब के साथ के मिले, तेज प्रकाश प्रेम, बहुत सीनियर थे, उनकी पुत्री उनके साथ थी, तो बहन जी भी साथ थी और वो आए वहाँ, बुलाया था उनको, बहुत सीनियर, क्योंकि bamcef के बहुत सीनियर लोग काम कर रहे हैं पूरे देश में SAMAN SANGH में, तो उन्होंने बुलाया कि भाई आके देखो। तो उन्होंने कहा जी कि साहब Kanshiram जी की वजह से ये सारी क्रांति हुई है, बाबा साहब की क्रांति तो ठप हो गई थी और साहब की वजह से हुआ, साहब ने ये किया, साहब वो पूरे साहब के भक्त थे। हमने उनसे कहा देखो आप ना चीज़ों को बढ़ा चढ़ा के बोल रहे हो, उससे नुकसान होता है, उससे व्यक्ति बाद में आते हो, आप ना व्यक्तिवाद में मत आओ। साहब ने काम किया है हम मानते हैं, साहब ने जीवन दिया है हम सब मानते हैं, पर आप व्यक्ति को इतना प्रमोट कर मत करो। पर वो व्यक्तिवाद में पूरी तरह से उनके भक्त हो चुके थे। हमने उनसे कहा कि भाई देखो, साहब को महाराष्ट्र के लोगों ने रिजेक्ट कर दिया था, साहब को पंजाब के लोगों ने भी रिजेक्ट कर दिया था। पंजाब में तो आज तक भी बुद्ध को कोई मानता नहीं, वहाँ जो रविदास जी उनको मानते हैं या वाल्मीकि जी को मानते हैं, वहाँ कोई नहीं मानता। थोड़ा बहुत डॉक्टर Ambedkar को मानते हैं इसलिए क्योंकि वहाँ आरक्षण है, पर वो मानते नहीं। उन लोगों को कोई एट्रोसिटीज नहीं है उनके साथ में, उनका खाना पीना बढ़िया चलता रहता है, वो बिल्कुल मस्त है, वो अच्छी ज़मीन फर्टाइल है, वहाँ कुछ ना कुछ मिल जाता है उन्हें। तो हमने कहा कि देखो उत्तर प्रदेश में जब वो आए थे तो हमारा ज़िला तैयार था, आरपीआई में हमारे लोगों ने, हमारे परिवार के लोगों ने और लोगों ने काम किया, यहाँ सीटें भी निकाली, यहाँ हमने डॉक्टर Ambedkar का पूरा काम किया और यहाँ ज़मीन तैयार थी। वो फर्टाइल ज़मीन हमने गाजियाबाद की, बुलंदशहर के आसपास की वो उनको दी और वहाँ से काम शुरू हुआ है। उनको संसाधन दिए, उनकी बात मानी। अच्छी बात है कोई काम करे, जैसे आज कोई काम करता है, वो बुरा मान गए, कह रहे जी साहब की बात नहीं मानते साहब। तो हमने कहा देखो साहब व्यक्तिवाद में चले गए और बाद में व्यक्तिवाद में वो आगे बढ़े और अपनी सारी जितना भी उन्होंने मेहनत की वो व्यक्ति के नाम ही कर गए। तो वो नहीं मान रहे थे क्योंकि वो साहब के भक्त थे, पर उनकी पुत्री ने कहा कि ठीक कह रहे हैं ये, उन्होंने गलत किया, उन्होंने व्यक्ति को आगे बढ़ाया, व्यक्तिवाद को आगे बढ़ाया, नहीं बढ़ाना चाहिए था, इससे मिशन मूवमेंट खराब हो गया। उनकी पुत्री मान रही है पर वो नहीं मान रहे। हमको समझ में आता है कि वो क्यों नहीं मान रहे और पुत्री क्यों मान रही है, क्योंकि पुत्री का व्यक्ति प्रेम नहीं है, पर वो जो व्यक्ति हैं वो साहब के साथ रहे हैं और जब साहब के साथ रहते हैं तो व्यक्ति से प्रेम हो जाता है। कोई मकान में रहता है चार दिन तो उसकी ईंटों से, उसकी अलमारी से, उसके दरवाजों से, उसकी खिड़कियों से प्यार हो जाता है, व्यक्ति की तो बात छोड़ो। तो पर मूवमेंट के अंदर लगाव और प्रेम मूवमेंट के लिए जहर का काम करते हैं, हजार बार बता चुके हैं। अरे भाई साहब Kanshiram जी ने बड़े अच्छे डिसीजन लिए कि मैं किसी के मरे में नहीं जाऊंगा, मैं किसी के जिए में नहीं जाऊंगा, क्योंकि प्रेम भाव में नहीं पड़ना है, राग में नहीं पड़ना है। जो मर गया मर गया, काम आगे करो, बढ़ो आगे। जो जी रहा है जी रहा है, ठीक है, आ, काम आगे बढ़ो। हमें अपनी मुक्ति का, हमें अपनी आज़ादी का काम करना है। ये नियम बड़े अच्छे थे। वो पैसे लेंगे नहीं, देंगे नहीं, हाथ से उठाएंगे नहीं, जो आएगा हाथ के हाथ खर्च कर देंगे, कोई अकाउंट नहीं होगा, कोई डिटेल नहीं होगी। बहुत बढ़िया नियम था, इससे बहुत पारदर्शिता बनी रहती थी। घर छोड़ दिया उन्होंने तो बिल्कुल भिक्खु का जीवन अपनाया, बहुत अच्छा किया, क्योंकि जो घर छोड़ देता है उसके काम की, उसके काम, उसके द्वारा काम की सफलता की गारंटी है, क्योंकि वो 24 घंटे उसमें लगा रहेगा। ये बहुत अच्छा नियम था उनका। ये नियम था कि वो आजीवन शादी नहीं करेंगे, अच्छा था, क्योंकि अब पूरी ज़िंदगी समाज का काम करना है तो फिर समाज में एक व्यक्ति की जिम्मेदारी लेके क्यों समाज को काम का नुकसान करना है। ये अच्छे नियम थे उनके, जिसने समर्पण कर दिया, जिसने पूरा कर दिया भिक्खु जैसा, क्योंकि बहुत सारे हजारों भिक्खु ने भी यही किया है। और जो हजारों भिक्खु रहे बुद्ध के साथ, तो पचास हज़ार भिक्खु थे, वो तो साहब से भी ज़्यादा कट्टर उनकी वो थी, अधिष्ठान थे उनके, जो व्रत थे उनके, जो उन्होंने नियम लिए, जो सौगंध खाई। और बुद्ध का तो पूरा परिवार ही लग गया इसमें। तो जिनको बदलना होता है वो कुछ भी कर सकते हैं, वो करें अपने हिसाब से, वो ठीक है, उनके हिसाब से कोई समस्या नहीं है। पर व्यक्तिवाद को नहीं बढ़ाना है, ये सब अच्छे अच्छे संत कह के जाते हैं। पर खुद कोई व्यक्ति खुद ही व्यक्ति को आगे बढ़ा जाए तो उसका क्या करोगे? इसका मतलब कुछ गड़बड़ होगी, कहीं ना कहीं गड़बड़ होगी, तो भुगतो भैया, यही हमने उनसे कहा। तो व्यक्तिवाद आड़े आता है, इसको कैसे काउंटर करोगे, इसे कैसे करोगे? यहाँ जो व्यक्तिवाद है वो बहुत ज़्यादा आड़े चल रहे हैं। अभी एक घटना और घटी है, यहाँ दिल्ली के अंदर 26 नवंबर को राष्ट्रीय बौद्ध महासभा और एक संगठन।